जब भी आप गेम को डाउनलोड करके इंस्टॉल करते हो तब इनिशियल सेटअप में आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं। पहला है लो स्पेसिफिकेशन Resource Pack जो कि 732.5 मेगाबाइट्स की है, और दूसरा है HD Resource Pack जो कि 1187.3 मेगाबाइट्स की है। यानी दोनों में 554.8 मेगाबाइट्स का डिफरेंस है। अब यहाँ पे क्लियरली मेंशन है कि अगर आप लो स्पेक को सिलेक्ट करोगे तब आप Resource Pack को जल्दी डाउनलोड कर पाओगे स्मॉलर फाइल साइज होने की वजह से, और गेम भी स्मूथ चलेगा क्योंकि फोन के रिसोर्सेस यानी सीपीयू, जीपीयू एंड रैम थोड़े से कम यूज होंगे। लेकिन अब HD Resource Pack पे देखो, यहाँ पे लिखा है कि इसमें आपको सुपीरियर परफॉर्मेंस एंड इफेक्ट्स मिलेंगे, प्रोवाइडिंग बेस्ट एक्सपीरियंस। बट इसमें सुपीरियर परफॉर्मेंस कैसे मिल सकता है? देखो, हमें ये पता है कि low spec Resource Pack logically थोड़ा सा ज्यादा स्मूथ चलेगा, यानी इसे लो एंड या फिर मिड रेंज डिवाइसेस के लिए बनाया गया है। बट आपको नहीं लगता कि आप कोई भी फ्लैगशिप फोन यूज क्यों ना कर लो, FPS ड्रॉप सब में होता है, इवन इन आईफोन। जब मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग करता हूँ तब FPS फ्लक्चुएट होता रहता है जब मैं इसे 90 FPS में खेलता हूँ। इसीलिए मैं अभी 60 FPS पे ही खेल रहा हूँ ताकि कांस्टेंट FPS आ सके स्क्रीन रिकॉर्डिंग में भी। यानी इस गेम के लिए कोई भी स्मार्टफोन फ्लैगशिप नहीं है। तो फिर क्या हमें लो स्पेक Resource Pack को डाउनलोड करना चाहिए? Well the answer is complicated. अभी लेफ्ट में लो स्पेक से सेटअप किया गया है और राइट में HD Resource Pack को सेटअप किया गया है। यहाँ पे जो quick scope and scope adjustment का बटन है वो लो वाले में थोड़ा सा कम क्वालिटी का हो गया है। और हाँ, व्हीकल्स के बटन भी थोड़े से कैजुअल है लो वाले में, यानी फर्क तो है बट कितना, वेल यहाँ पे डाउनलोड सेक्शन पे पता चल जाएगा। देखो यहाँ पे सारे फाइल्स की डाउनलोड साइज सेम है, सिर्फ high quality images and audio को छोड़ के। यहाँ पे लो स्पेक्स पैक में हमें 1.44 जीबी डाउनलोड करना पड़ेगा, जबकि HD Resource Pack में सिर्फ 469.8 मेगाबाइट को डाउनलोड करना पड़ेगा। यानी लो स्पेक पैक में 1004 MB ज्यादा डाउनलोड करना पड़ेगा। और do you remember जब हमने इनिशियल पेज पे कंपेयर किया था तो 554.8 मेगाबाइट्स का डिफरेंस था, यानी 554.8 मेगाबाइट्स बचाने के चक्कर में आपको बाद में HD Resource Pack से एक्स्ट्रा 549.96 MB ज्यादा डाउनलोड करना पड़ेगा। But now the question is why. मुझे ऐसा लगता है कि लो स्पेक Resource Pack में और HD pack में कुछ फाइल में कुछ कॉमन फाइल्स होंगे जो इनिशियल सेटअप में डाउनलोड हो जाता है, लेकिन जब आप लो से HD pack को डाउनलोड करते हो तब जो कॉमन फाइल्स होते हैं वो फिर से डाउनलोड होते हैं बिल्कुल स्टार्टिंग से। शायद इसीलिए लो पैक में 549.96 MB extra download करना पड़ता है। अब थोड़ा सा और अंदर चलते हैं high quality images and audio में। यहाँ पे भी सारी चीजें सेम है, सिर्फ लो स्पेक में एक extra HD lobby resource pack download करना पड़ेगा जो कि 970.8 MB का है। और अगर आपने कभी इनिशियल पेज पे नोटिस किया होगा तो आपको पता होगा कि दोनों की जो प्रेजेंटेशन है उसमें जो गाड़ी खड़ा है उसमें लो स्पेक में कोई स्किन नहीं है और HD में स्किन लगा हुआ है, यानी दोनों में सिर्फ लॉबी का डिफरेंस है और थोड़े बहुत बटन्स का, और कोई भी इम्पैक्ट गेम पे नहीं होगा। और बाकी सारे चीजें गेम के अंदर दोनों में सेम ही होते हैं, कोई ज्यादा फर्क नहीं होता। ऑलराइट, अब आपको कौन सा डाउनलोड करना चाहिए? वेल, अगर आपके पास थोड़े कम RAM for example four GB वाले डिवाइस है और स्टोरेज भी कम वाले डिवाइस है और आपको बाद में कोई और चीजें डाउनलोड नहीं करना है तो आप लो स्पेक को डाउनलोड कर सकते हो। और इंडिया में जो ISP यानी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होते हैं वो लिमिटेड डाटा देते हैं हर रोज, तो यहाँ पे आप लो स्पेक Resource Pack को इजीली डाउनलोड कर पाओगे। लेकिन इसमें कोई एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस या फिर कोई भी मैकेनिक में फर्क नहीं पड़ेगा, इसीलिए अगर आपके पास एक्स्ट्रा डाटा है तो HD को ही डाउनलोड करो। मैं हूं अभिषेक और मैं मिलता हूं आपको अगले वाले वीडियो में। तब तक आप इन सारे वीडियोस को देख सकते हो।